Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे reasons for extinction of wildlife. जो हमारे जीव जंतु हैं, ये जो जंगलों में रहने वाले जीव हैं, इनके एक्सटिंक्ट होने के क्या कारण है। एक्सटिंक्ट का मतलब ये क्यों ये जीव जंतु लगातार विलुप्त होते जा रहे हैं, इसके पीछे कौन-कौन से कारण हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। ये हमारा सिक्स्थ लेक्चर है, हम पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ की Science और Chapter 12 चल रहा है Main Natural Resources, Rajasthan board की Science हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एज यूजुअल हम पहले बुक में देखेंगे, बुक में क्या-क्या चीज़ें दे रखी हैं, और फिर नोट्स फॉर्म में भी आपको बताऊंगा मैं आपको कैसे लिख कर आना है। तो कंजर्वेशन ऑफ wildlife ये टॉपिक है और इसी के अंदर हम पढ़ेंगे reasons for extinction of wildlife, ठीक है। Conservation of wildlife, conservation की ज़रूरत क्यों है? देखो, हर चीज़ को कंजर्व करने की इसलिए ज़रूरत होती है, अगर कोई चीज़ लगातार ख़त्म होती जा रही है और हमें लग रहा है कि फ्यूचर में पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, तो ऐसी चीज़ों को कंजर्व करने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो आज की डेट में हमारी जो wildlife है इन पर बहुत ही ज़्यादा क्या खतरा मंडरा रहा है, तो इसलिए अब समय आ गया है कि इनको भी क्या करें, हम कंजर्व करें। और इसको कंजर्व करने के लिए सरकार बहुत सारे स्टेप्स भी ले रही है और steps not only national level पर, इंटरनेशनल लेवल पर भी बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं ताकि wildlife एनिमल्स को प्रोजेक्ट, प्रोटेक्ट किया जा सके। जैसे इंडिया में ही टाइगर्स को बचाने के लिए हमारी भारतीय सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था जिसका नाम था, अ, सेव प्रोजेक्ट टाइगर या प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया था, ठीक है, जिसका एड अमिताभ बच्चन भी करते थे। एलिफेंट्स को बचाने के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट भी स्टार्ट किया था शायद 1992 के समथिंग। प्रोजेक्ट टाइगर शायद 1973 या 74 के समथिंग स्टार्ट किया गया था। प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल को बचाने के लिए। तो ऐसे करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो, अ, एनिमल्स बहुत ही ज़्यादा खतरे में हैं और उनको एक्सटेंड होने का खतरा है, तो उनको बचाने के लिए टाइम टू टाइम क्या चलाती है, प्रोजेक्ट चलाती है और इनकी संख्या वृद्धि करने के भी बहुत सारे प्रयास किए जाते हैं, ठीक है। तो in general the term wild animals are used for those that live in natural habitat like elephant, lion, rhinoceros और डियर्स। तो जो वाइल्ड एनिमल्स है, ये जो शब्द है ये किस लिए यूज किया जाता है? ये उन जानवरों के लिए किया जाता है जो अपने नेचुरल हैबिटेट में रहते हैं, जैसे कि एलिफेंट, लॉयन, राइनोसेरोस, डियर्स, इनके लिए। But the term wildlife is widely used for all the species of animals and plants found in nature. मगर अब आज की डेट में wildlife का मतलब ये है कि ये बड़ा टर्म हो चुका है, बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। किसके लिए? सभी जानवरों के लिए और सभी प्लांट्स के लिए जो नेचर में पाए जाते हैं उनको हम बोल देते हैं wildlife बोल देते हैं, ठीक है ना। India is a country which is endowed with religious, cultural, political, climatic, land diversity and rich in biodiversity. India एक ऐसा देश है जिसको नेचुरली, इंडिया आपको पता है हमारे भारत देश को कहा जाता है विविधताओं में एकता वाला देश।
कंट्री हमारा जो है फुल ऑफ डाइवर्सिटी। अब हमारे यहाँ पे डाइवर्सिटी जो है, डाइवर्सिटी को हिंदी में बोलते हैं विविधता, ये सिर्फ एक ही क्षेत्र में नहीं पाई जाती। हमारे यहाँ पर आपको रिलीजियस डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, अलग-अलग धर्म के लोग देखने को मिल जाएंगे, अलग-अलग कल्चर के लोग मिल जाएंगे, पॉलिटिकल डाइवर्सिटी मिलेगी, बहुत सारी आपको पॉलिटिकल पार्टी देखने को मिल जाएंगी, क्लाइमेट आपको देखने को मिल जाएगा, कहीं पे हॉट क्लाइमेट है, कहीं पे कोल्ड क्लाइमेट है, कहीं पे ह्यूमिड क्लाइमेट है, कहीं पे ड्राई क्लाइमेट है। लैंड डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, अलग-अलग टाइप के आपको लैंड देखने को मिलेंगी। पूरी फुल बायोडाइवर्सिटी से भरपूर है इंडिया, एक, अ, रिच बायोडाइवर्सिटी नेशन है, ठीक है। तो अपना देश ये मतलब ऐसे समझ लो गॉड गिफ्टेड है, हमारे यहाँ पर हर चीज़ की आपको क्या मिलेगी, डाइवर्सिटी मिल जाएगी, ठीक है ना। It is remarkable that the land of our country has only 2.4% of total land area of the world, whereas the 8.1% of the world's total biodiversity is found in our country. मतलब कहने का ये कि पूरा वर्ल्ड का जितना भी ज़मीन है, पूरे वर्ल्ड का जितना भी एरिया है, उसका 2.4% है भारत का। भारत की जो ज़मीन है वर्ल्ड का कितना परसेंट है, ओनली 2.4%। मगर इस ज़मीन पर वर्ल्ड की 8.1% बायोडाइवर्सिटी यहाँ पे पाई जाती है। सोचो ज़मीन हमारे पास वर्ल्ड की कितनी है, 2.4%, मगर हमारे पास वर्ल्ड की 8.1 बायोडाइवर्सिटी है। सोचो अपने वर्ल्ड में 193 प्लस कंट्रीज है, ठीक है, 193 नेशंस तो यूएनओ में, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, और बाकी तो 200 से ऊपर कंट्रीज बताते हैं। तो इतने सारे कंट्री होने के बावजूद भी भारत अकेला एक ऐसा देश है जहाँ पर पूरे विश्व के प्लांट्स और एनिमल्स की 8.1% स्पीसीज पाई जाती हैं। सोचो, तो ये हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है कि, मगर दुख की बात यह भी है कि अब ये संख्या बहुत जल्दी, आ, जो है प्लांट्स और एनिमल्स की कम होती जा रही है ड्यू टू राइजिंग पॉपुलेशन। तो इस पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। ओवरऑल इन इंडिया, अब इंडिया में बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती हैं, सिर्फ इनके नाम देख लो। 500 मैमल्स की स्पीसीज पाई जाती हैं, 1200 एप्स की स्पीसीज पाई जाती हैं, 220 स्नेक्स की स्पीसीज पाई जाती हैं, 150 लिजार्ड्स की स्पीसीज पाई जाती हैं, 30 टॉर्टोइस की स्पीसीज पाई जाती हैं, 30 क्रोकोडाइल की एंड एलिगेटर्स की, 150 फ्रेश वाटर फिशेस की स्पीसीज पाई जाती हैं और हज़ारों इनवर्टेब्रेट्स स्पीसीज पाई जाती हैं। मगर अब यहाँ पे चिंता की बात है, But at present there has been such a cause created by humans that the existence of wildlife is ending. अब हमारे द्वारा कुछ ऐसे खतरे मतलब दे दिए गए हैं, ऐसी, आ, चुनौतियाँ दे दी गई हैं wildlife को, या ऐसी संकट हमने wildlife के सामने क्रिएट कर दिए हैं कि अब इनका अस्तित्व खतरे में आ गया है। Apart from humans there are also some natural reasons due to which wildlife is becoming endangered. अब देखो wildlife के ख़त्म होने के दो रीजन हैं, एक तो नेचुरल रीजन है और दूसरे हैं ह्यूमन वाले, हमारी वजह से, ठीक है, ह्यूमन कॉज्ड। तो नेचुरल रीजन्स की वजह से भी wildlife ख़त्म होती है। अब देखो नेचर की वजह से तो नेचर तो क्या है, अपने आप को अपने आप एडजस्ट करता रहता है। अगर मान लो नेचर में तो क्या है, कई सारी स्पेसीज ख़त्म भी होती रहती हैं और नई नई स्पेसीज आती रहती हैं, उसे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। मगर ह्यूमन इंड्यूस्ड जो कॉज है, हमारी वजह से जो मतलब, अ, खतरा क्रिएट हो रहा है वो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि नेचुरल कैलेमिटीज जो प्राकृतिक आपदाएँ वो अभी आ रही हैं, लाखों करोड़ों सालों से पहले से ही आती रही हैं, ठीक है। अच्छा, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन के आएगा, what are the reasons of extinction of wildlife. तो वाइल्ड लाइफ के ख़त्म होने के क्या क्या कारण है। Extinction का मतलब वाइल्ड लाइफ का ख़त्म होना, विलुप्त होना। तो सबसे पहला कारण है डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचुरल हैबिटेट। इस चीज़ को आप अगर बायोडाइवर्सिटी वाला आपने चैप्टर पढ़ लिया तो आपको मज़ा आएगा। मैंने वीडियोस बना दिए हैं बायोडाइवर्सिटी के, उसको ऐप में जाके चेक करें, सारे के सारे वीडियोज हैं वहाँ पर, डिटेल में मैंने समझा रखा है हैबिटेट क्या होता है। चलो मैं थोड़ा सा और बता देता हूँ। हैबिटेट का मतलब है निवास, जहाँ पे जीव जंतु रहते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, हैबिटेट बोलते हैं। तो जीव जंतुओं की जो नेचुरल हैबिटेट है उसका डिस्ट्रक्शन होता हुआ जा रहा है। अब डिस्ट्रक्शन होने के पीछे बहुत सारे कॉजेज हैं, जैसे सबसे इंपॉर्टेंट आता है डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन, पेड़ों की हम कटाई करते जा रहे हैं, तो जिसकी वजह से क्या हो रहा है, अब जंगलों में रहने वाले जीव जंतुओं को बेचारों को खतरा हो गया है कि अब जाएँ तो जाएँ कहाँ, हमारा घर छीन लिया लोगों ने, बर्बाद कर दिए बेचारे। बताओ जीव जंतु कहाँ जाएँ, तो उनका नेचुरल हैबिटेट खत्म हो रहा है। जब नेचुरल हैबिटेट खत्म हो रहा है तो ये इधर उधर भटकेंगे अपने मतलब अस्तित्व बनाए रखने के लिए, अपने जीवन यापन करने के लिए। गलती से अगर एक रूरल एरिया में पहुँचे, गाँव में पहुँचे, तो गाँव के लोग देखते ही इनको मार देते हैं कई सारे जीव जंतुओं को। तो खतरा बहुत ही बड़ा इनके सामने आता जा रहा है, और खतरा ही क्या, बहुत सारे जीव जंतु मारे भी जा रहे हैं, ठीक है। खैर, there are many reasons for the destruction of animals in natural habitat. The main reason for destruction are natural calamities like earthquake, volcano, tsunami etc. अब मेन रीजंस में ये कह रहे हैं कि भैया अर्थक्वेक, अर्थक्वेक आता है उसकी वजह से भी, वॉल्केनिक इरप्शन होता है उसकी वजह से, सुनामी आती है उसकी वजह से भी ख़त्म हो रहे हैं, और बड़े-बड़े जो डैम्स बनाए जा रहे हैं इनकी वजह से भी क्या हो रहे हैं, आपकी वाइल्ड लाइफ ख़त्म होती हुई जा रही है। Due to the population growth the needs of human being have increased. अब जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है वैसे वैसे लोगों की नीड्स, ज़रूरतें बढ़ती जा रही हैं। अब उन ज़रूरतों को पूरा करने का जिम्मेदारी पूरी किसकी है, नेचर की, और उसका पूरा पूरा लोड किस पर पड़ रहा है, नेचर पर पड़ रहा है। नेचर ख़त्म हो रहा है इंसानों की ज़रूरतों को पूरी करते करते, ठीक है। तो अब समय ये भी है कि भैया हमें पॉपुलेशन पर भी क्या करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए, नहीं तो एक दिन बहुत बड़ी समस्या हमारे सामने आने वाली है, ठीक है। तो पॉपुलेशन ग्रोथ होने की वजह से लोगों की नीड बढ़ रही है, और नीड बढ़ने की वजह से इसका पूरा प्रभाव किस पे बढ़ रहा है, नेचर पे बढ़ रहा है, और वाइल्ड लाइफ और नेचर जो है हमारा ख़त्म होता हुआ जा रहा है। Human used forest land for housing. अब इंसान क्या कर रहे हैं आज की डेट में, जो ज-, जहाँ पे जंगल हुआ करते थे, जंगलों को काट काट के उस ज़मीन को घर बनाने के लिए उपयोग कर रहे हैं, उस ज़मीन में एग्रीकल्चर कर रहे हैं, उस ज़मीन में इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, वाइल्ड लाइफ का जो है हैबिटेट है उसके लिए क्राइसिस पैदा हो गई, उसके लिए संकट पैदा हो गया। बताओ अब जंगलों में जो जीव जंतु रह रहे हैं, अगर उसी जंगलों को हम रोड बनाने के लिए इस्तेमाल करें, उसी जंगलों को घर बनाने के लिए इस्तेमाल करें, उन्हीं जंगलों को हम, आ, फैक्ट्री डालने के लिए इस्तेमाल करें, उन्हीं जंगलों को हम खेतों के लिए एग्रीकल्चर करने के लिए, आ, यूज करें, उन्हीं जंगलों में रेलवे, रोडवेज, ये सारी चीज़ें, डैम्स बनाएँ, तो क्या होगा, जंगलों में जो नेचुरल हैबिटेट है जानवरों का वो खतरे में आ जाएगा, वहाँ पर रहने वाले जीव जंतु खतरे में आ जाएंगे। तो ये सबसे बड़ा संकट है, Due to large scale of water projects, बड़े बड़े वाटर प्रोजेक्ट्स चलाए जा रहे हैं जैसे भाखड़ा नांगल, टिहरी, ब्यास प्रोजेक्ट, जिसकी वजह से फॉरेस्ट लैंड जो है वो पानी में सबमर्ज हो गई। अब सोचो फॉरेस्ट है यहाँ पे बड़े एरिया में अगर डैम बना दिया आपने तो डैम बना दिया तो यहाँ पे पानी पानी हो जाएगा, तो बहुत सारी ज़मीन जो है किसमें डूब जाएगी, पानी में डूब जाएगी, जिसकी वजह से भी wildlife का जो हैबिटेट है वो बेचारा कम होता जा रहा है। तो ये कह रहे हैं बार बार जाएं तो जाएं कहाँ इंसानों, तुमने हमारी सारी ज़मीन छीन ली, ठीक है, okay. Natural habitat were also destroyed due to mining works in forest and acid rain. अब मान लो फॉरेस्ट में एसिड रेन हो गई तो पेड़ पौधे वैसे ही ख़त्म हो जाएंगे, छोटे छोटे जीव जंतु मर जाएंगे। अगर फॉरेस्ट एरिया में आप माइनिंग करोगे तो माइनिंग एक्टिविटीज़ की वजह से भी क्या होगा, आपका जो नेचुरल हैबिटेट है वो भी ख़त्म होने लगेगा। Oil leakage from oil tankers in ocean is the destroying the habitat of sea organism. समुद्र के पानी में कई बार आपने सुना होगा जो बड़े बड़े पानी के जहाज़ होते हैं उनमें से कई बार ऑयल के टैंक जाते हैं, अगर वो लीक कर जाते हैं तो समुद्र के पानी में ऑयल फैल जाता है, जिसको ऑयल स्प्लेज बोलते हैं। उसकी वजह से समुद्र में पाई जाने वाली मछलियाँ, बहुत सारे जीव जंतु, बड़ी बड़ी शार्क मछलियाँ जो होती हैं, ब्लू व्हेल जो होती हैं, वो मर जाती हैं। बताओ, यहाँ पर भी एक दिक्कत है। Because of green house effect, green house effect बढ़ने होने की वजह से climate is getting hot around the earth and thereby destroying the biodiversity. अब क्लाइमेट चेंज हो रहा है, मैंने आपको कई बार बता चुका हूँ। ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से हमारे एनवायरनमेंट में ग्रीन हाउस गैसेस की संख्या बढ़ जाती है, और ये ग्रीन हाउस गैसेस क्या करती हैं, सन से आने वाली रेज को पृथ्वी पे तो आने देती हैं, मगर पृथ्वी से जो हीट जाती है उसको रोक लेती हैं, पृथ्वी से जाने वाली हीट को वापस एटमॉस्फेयर में नहीं जाने देती हैं और पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ा देती हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग जो टर्म है, ग्लोबल वार्मिंग का मतलब क्या है, पृथ्वी के टेम्परेचर में वृद्धि होना ही क्या है, ग्लोबल वार्मिंग है। और जब ग्लोबल वार्मिंग होगी तो आपको पता है इससे भी बहुत बड़ी समस्या होगी, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, ग्लेशियर्स मेल्ट होने लगेंगे, पानी आएगा तो ओशियंस का लेवल बढ़ेगा, ओशियंस का लेवल बढ़ने से आसपास के इलाके डूब जाएंगे, पानी ज़मीन पर आ जाएगा, ज़मीन कम पड़ जाएगी। वैसे ही आपको पता है सत्तर परसेंट हमारी जो ज़मीन है, सेवेंटी परसेंट उस पर पानी पानी, और ग्लेशियर्स मेल्ट होने लगे तो ये परसेंटेज और बढ़ जाएगी, हमारे लिए रहने की ज़मीन कम पड़ जाएगी, फ्लड्स बढ़ जाएंगी, सुनामीज बढ़ जाएंगी। तो मतलब समस्या ही समस्या है, खतरा ही खतरा है, तबाही ही तबाही है। तो इसलिए हमें सुधरने की ज़रूरत है, ठीक है, okay. Illegal poaching of wild animals, illegal poaching का मतलब है, इलीगल का मतलब कानून, देखो लीगल तो मतलब कानूनी और इलीगल मतलब गैर कानूनी। पोचिंग का मतलब है इलीगल रूप से जानवरों का क्या करना, हंटिंग करना, जो जंगली जानवर हैं उनकी हंटिंग करना, उसको हम बोलते हैं पोचिंग। और जो पोचिंग करते हैं उसको बोलते हैं पोचर। बहुत सारे लोग जो होते हैं जंगली जानवरों को, जैसे हाथी होते हैं तो उसके हाथी के दांत के लिए इसको मार देते हैं, ठीक है। शेर होते हैं, शेरों मतलब लॉयन जो होते हैं या फिर अपने टाइगर जो होते हैं उनको मार देते हैं उनकी खाल के लिए। और राइनोसेरोस जो होते हैं, गेंडे, उनको मार देते हैं। बहुत तो मतलब पोचिंग करते हैं, ठीक है। और पोचिंग करके मतलब जानवरों की क्या कर रहे हैं, हत्या कर रहे हैं। तो डेली अखबार में आप सुनते होंगे इनके बारे में। पॉल्यूशन बहुत बड़ा समस्या है, बहुत बड़ी समस्या है पॉल्यूशन। हम वाटर पॉल्यूशन कर रहे हैं, हम एयर पॉल्यूशन कर रहे हैं, हम सॉइल पॉल्यूशन कर रहे हैं, क्या क्या नहीं, मतलब सब जगह पर हमने पॉल्यूट कर दिया चीज़ों को। और जितना ज़्यादा पॉल्यूशन बढ़ेगा उससे ह्यूमंस भी मरेंगे और प्लांट और एनिमल की स्पेसीज भी धीरे धीरे ख़त्म होंगी, ठीक है। Conflict between humans and wildlife, मैंने बताया था जब आप नेचुरल हैबिटेट में को ख़त्म कर दोगे, अगर जीव जंतुओं के रहने के आवास को ख़त्म कर दोगे, फॉरेस्ट को ख़त्म कर दोगे, तो फॉरेस्ट में रहने वाले जीव जंतु कहाँ पर आएंगे? रूरल एरिया में आएंगे, शहरी एरिया में आएंगे। तो वहाँ पर वो जानवर जो हैं ह्यूमंस के, ह्यूमन से उनका इंटरेक्शन होगा। गाँव में जब आएंगे, शहरों में जब आएंगे, तो ह्यूमन और जानवरों के बीच में कन्फ्लिक्ट बढ़ेगा, विवाद बढ़ेगा, आपस में एक दूसरे को मारेंगे, ठीक है, या तो जानवर इंसानों को मारेंगे या फिर इंसान जानवरों को मारेंगे। तो ऐसे करके भी बायोडाइवर्सिटी हमारी ख़त्म होती हुई जा रही है। तो apart from above mention reasons for the destruction of wildlife, natural, genetic, man made reasons are also there. तो आप तो बस इतना ही लिखे ना, अगर आए तो डिस्ट्रक्शन ऑफ wildlife में ये सारी चीज़ें मैंने वन बाई वन सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं, ठीक है। तो कंजर्वेशन ऑफ wildlife अब हम नोट्स फॉर्म में देख लेते हैं। तो wildlife मैंने बताया था, wild animals which live in their natural habitat, उसको हम wildlife बोलते हैं। Examples elephant, lion, tiger, deer, L I O N है, ये गलत है, L I O N lion, ठीक है, okay. Wildlife includes all species of plants and animals. ध्यान रखना wildlife में सारी स्पेसीज आती हैं, प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स, ये सारी स्पेसीज किस में आती हैं? wildlife में आती हैं। और कुछ डेटा मैंने अभी आपको बताया था कि इंडिया का जो लैंड है, लैंड एरिया जो है वर्ल्ड का 2.4% है, मगर इंडिया में वर्ल्ड की 8.1% बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, जो कि हमारे लिए गर्व की बात है और हमें इसको सस्टेन करने की ज़रूरत है ताकि फ्यूचर में ये क्या ना हो, ख़त्म ना हो। तो इस चीज़ का भी हमें बराबर ध्यान देने की ज़रूरत है। ये डेटा एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है इसमें से, तो ध्यान रखना आप, है ना, इसको हल्के में ना लें, इसको याद रखें, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद हम देखेंगे reasons of extinction of wildlife. ये मैंने डिटेल में अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया कि डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचुरल हैबिटेट जिसके नेचुरल कॉज भी हैं, volcanic eruption, earthquake, tsunami, human growth होने की वजह से ह्यूमन नीड्स बढ़ती जा रही हैं, और जब ह्यूमन नीड्स बढ़ेंगे तो सिंपल सी बात है उसका प्रेशर हमारे नेचर पे पड़ेगा। ह्यूमन जो है फॉरेस्ट को यूज कर रहे हैं अपनी फुल नीड्स को फुलफिल करने के लिए, अपने शेल्टर के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, इंडस्ट्री लगाने के लिए। Mining, environment pollution, acid rain, ये भी नेचुरल हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं। ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से बायोडाइवर्सिटी खत्म हो रही है। बहुत सारे मेगा डैम प्रोजेक्ट्स हैं, उनकी वजह से फॉरेस्ट का बहुत बड़ा एरिया पानी में सबमर्ज हो रहा है। Illegal poaching of wildlife, इसकी वजह से भी हमारी जो wildlife है वो ख़त्म होती जा रही है। पॉल्यूशन की वजह से ख़त्म होती जा रही है। Struggle between human and wildlife, इसके वजह से भी जो जानवर हैं मार दिए जाते हैं इंसानों के द्वारा, उससे भी wildlife कम हो रही है।
फॉरेन स्पीसीज के इंट्रोडक्शन की वजह से बाहरी विदेशी जो प्रजातियां हैं वो हमारी नेटिव प्रजातियों को, हमारे देश की प्रजातियों को खत क्या कर रही हैं, ख़त्म कर रही हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से भी wildlife को बहुत ही ज़्यादा खतरा है। तो ये wildlife वाला टॉपिक हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है। तो आप लिख के आ सकते हो कि क्या-क्या कारण है wildlife के Extinction के, ठीक है। अगला वाला जो वीडियो आएगा हम देखेंगे उसमें wildlife कंजर्वेशन और IUCN की क्लासिफिकेशन के बारे में समझेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ हम अगले वाले लेक्चर में देखेंगे। हमारा Science का complete course Lucky Education app पर अवेलेबल है, जहाँ पर आपको नोट्स साथ ही साथ में एक टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा जहाँ पर आप डिस्कस कर सकते हो, डे टू डे होमवर्क मिलेगा, टेस्ट पेपर्स मिलेंगे, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी। मात्र फाइव हंड्रेड रुपी में Science का कोर्स अवेलेबल है Lucky Education app पर, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहो, मुस्कुराते रहो। Thank you, thank you so much.